हेलो फ्रेंज नमस्कार स्लावलेकूम स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल सेल्फ केर में तो आज हम डावा लाल तेल का फुल रिविविव करेंगे इसके क्या बेनिफिर्स है क्या साइड इफेक्ट है इसे कब लगाना चाहिए किसे लगाना चाहिए और कितनी म मात्रा में लगानी चाहिए क्या हम इसे सरसो तेल में मिलाकर यूज कर सकते हैं नहीं सब कुछ जानेंगे तो आप वीडियो के इन तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं यह डावालाल तेल है जो बिना डॉक्टर के prescription के मिलने वाली एक आईरवेदिक तेल है यह इंडिया के किसी भी state में आपको easily available मिल जाएगा किसी भी medical store पे या किसी भी general store में भी मिल जाता है यह तो हम आएए आपको इसके expiry के बारे में और rate के बारे में बताते हैं यह 50 ml की होती है इसके प्राइस 55 रुपे हैं इसके एक सपायडी भी 3 साल की है जैसा कि आप देख रहे हैं यह 2021 की बनी है और 2024 तक चलेगी और इसे बड़ी आप ले सकते हैं यह 100 अमेल की भी आती है 200 मिलकी भी आती है इसके volume के हिसाब से इसके price होती है अब हम इसके composition के बारे में जान लेते हैं यानि कि ये किन-किन चीजों से मिलकर बनी है इसमें है तिल का तेल जो हड़ियों और मांसपेशियों को पोसन देता है तोचा को मुलायम और कोमल बनाता है इसमें रतन जोत भी है जो तोचा से जूरी परिसानियों से बचाता है जलन को भी सांत करता है ये इसमें मांस है जो मांसपेशियों और हड़ियों को पोसन देता है उन्हें मजबूत बनाता है इसमें सख पुनसी है जो चमर रोग और कम जोड़ी एमयोपयोगी होता है इसमें कपूर भी है जो रक संचालन को सुधार करता है यानि कि Black Circulation को तो शही करता है और इसका यूज हम आप बच्चों के लिए कर सकते हैं यह बच्चे जब छोटे होते हैं तो उसके इसकी मसाज की जाती है इसके मसाज से बच्चे के हड़िया काफी स्ट्रॉंग होती है और बच्चे बहुत जल्दी चलना सुरू कर देते हैं इससे बच्चों की मसल भी स्ट्रॉंग होती है इसका यूज आप सुबह साम कर सकते हैं यानि कि इसकी माल इस बच्चों की आप सुबह साम कर स क्योंकि ये गर्म तेल होती है, अगर हम इसका यूज सरसोय तेल में मिला के करते हैं, तो थोरी quantity में करना होता है, इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं लगानी होती है, ये तेल धोरी मातरा में यूज करनी होती है, अगर बड़ो के भी muscles में पेन हो रहा है, यानि कि पे दर्द हो रहा है या कहीं हडेओं में दर्द हो रहा है या swelling आ गयी है तो उसमें भी आप इस तेल का using कर सकते हैं यह बरों के लिए भी फायदेमंद होता है बच्चों के लिएror होता है मैंने खुद अपनी बेवी के लिए इस निकल आते हैं बोडी पे अगर एक बार लगाने से या दो बार लगाने से बच्चों के सरीर पे दानी निकल आए या इसकी लाल-लाल सी दिखने लगे तो आप इसका यूज ना करें अपने डॉक्टर से एक बार सलाह ले ले उसके बादी यूज करें क्योंकि यूज करना होता है बिल्कुल आप थोड़ा से लगाएं ये रैड कलर की होती है क्योंकि ये जरी बूटियों से बनी है इसका रण से ये रैड होती है और हमारे मुसल्स को काफी प्रॉफिट देती है इससे लगाने से हमारे ब्लर सर्कुलेशन सही हो जाता है देखिए कितनी अच्छी तरह से हातों में मिल जाती है बच्चों को काफी प्रॉफिट होते है बच्चों के हड़िया जल से जल मजबूत हो जाती है इसकी मालिस करने से ये एक आयरवेदी बेवी मसाज वाइल है इंडिया का ये नमबर वन वाइल माना जाता है बच्चों के लिए तो दोस्तों उमीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक और सेयर करें और मेरी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ठाइंक यू